मुस्कुराने की वजह तुम हो।
Hi friends, swagat है आपके अपने YouTube channel editor anand में। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो की स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएं। फ्रेंड, ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहें तो प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, स्टेटस editing के लिए अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर हम नौ पॉइंट सोलह का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फोटोज को ऐड करेंगे। तो जिस भी फाइल में आपका फोटोज फाइल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको अपने फोटोज को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फोटोज को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींच कर हमें कुछ इस प्रकार से बड़ा कर लेना है। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप जितने सेकंड का बनाना चाहते हो उतने सेकंड यहाँ पर आप इसकी ड्यूरेशन को रख सकते हो। एंड यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आना है और इसे हमें बराबर कर देना और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके कुछ इस प्रकार से फुल स्क्रीन में कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, इसी वाले फोटो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें इसकी वेगनेट को कुछ इस प्रकार से ऑन कर देना है। एंड यहाँ पर हमें कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर कुछ इस प्रकार से बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पर हमें क्रॉपिंग में आना है और इस फोटो को हमें कुछ इस प्रकार से ऐसे करके इसे क्रॉप कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी अपने फोटोज को क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। अब फ्रेंड, इसी वाले फोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पर हमें नीचे के साइड में लाना है। फोटो को ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी इसके सेंटर में कुछ इस प्रकार से सेट कर देना है। एंड यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर कुछ इस प्रकार से बना लेना है। जिस फोटो को हम डुप्लीकेट बनाएंगे कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें रिप्लेस में जाना है एंड यहाँ पर हमें इमेज वाले एक्सेस में जाना है और यहाँ से हमें इसको ब्लैक कलर का सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें क्रॉपिंग में आना है और यहाँ पर इसके मैश को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पर हमें शेप में जाना है और यहाँ पर हमें सेकंड वाला शेप कुछ इस प्रकार से ले लेना है। लेने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और यहाँ पर इसके फैदर को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है।
देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। अब यहाँ पर हम ब्लैक वाले लेयर को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें क्रॉपिंग में आना है और यहाँ पर इसकी मेश को इनेबल कर देना है। एंड यहाँ पर सेव में जाना और यहाँ पर हमें सेकंड वाला सेव कुछ इस प्रकार से ले लेना है। लेने के बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से हमें बेसिक इफेक्ट में जाना है और यहाँ से हमें फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है और यहाँ पर इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। बैक करने के बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपने एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है, तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है, तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ से बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना लिरिक्स स्टेटस वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने लिरिक्स वाले स्टेटस वीडियो को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे थोड़ा सा आगे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। एंड यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है, तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है और इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से बड़ा करना है। एंड लाना हमें इस फोटो के नीचे कुछ इस प्रकार से ऐसे सेंटर में इसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कंप्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फोन में सेव करने के लिए ऊपर के साइड में शेरों पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।